सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल Stardecker को और लेटेस्ट वीडियोस अपडेट के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में CRPF head constable ministerial and ASI steno के बारे में बताएंगे किस तरह से फॉर्म उनका भरना है। तो सबसे पहले आपको गूगल क्रोम खोल लेना अपने मोबाइल पे या फिर डेस्कटॉप पर, वहाँ पर सरकारी रिजल्ट वेबसाइट डालनी है। फिर उसके बाद इस तरह का एक पेज ओपन होगा, यहाँ पे आपको फर्स्ट वाले टैब पर क्लिक कर देना है। उसके बाद इस तरह की एक वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगी। नीचे जाके देखेंगे हम CRPF head constable ministerial and ASI steno online form 2023 ये आ रहा है, ये आज से ऑनलाइन हो गए हैं, तो इस पर क्लिक कर देंगे। ठीक है, इसमें आपकी डेट बताई गई है कब से कब तक है, जो कि आपके चार एक दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हुए हैं और पच्चीस एक दो हज़ार तेईस तक लास्ट डेट है इसकी। ठीक है, इसका एग्ज़ाम जो है आपका हो जाएगा बाईस से अट्ठाईस फरवरी को होगा। इसकी फ़ीस जो है पच्चीस एक तक आपकी सबमिट हो जानी चाहिए। एडमिट कार्ड आपके पंद्रह दो दो हज़ार तेईस को मिल जाएंगे और सौ रुपये इसकी फ़ीस है। ठीक है, इसमें आपकी एज अठारह से पच्चीस साल तक ली गई है। उसके बाद पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया गया एस सी और एस टी कैटेगरी को, तीन साल का रिलैक्सेशन दिया गया है ओ बी सी कैटेगरी को। उसके बाद एक्स सर्विसमैन अलग अलग कैटेगरीज हैं। टोटल वैकेंसीज अगर इसमें देखें तो चौदह सौ अट्ठानवे पोस्ट निकली हैं, जिसमें हेड कांस्टेबल तेरह सौ पंद्रह हैं और एक सौ तैंतालीस हैं ए एस आई। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अब हम इस फॉर्म को भरते हैं, देखते हैं। नीचे आप जब नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे तो आपको दिखेगा एक ऑनलाइन का लिंक। ठीक है, ये आगे जैसे अप्लाई ऑनलाइन, तो क्लिक here पे हम क्लिक कर देंगे। इससे क्या होगा, ये सीआरपी की वेबसाइट पर रीडायरेक्ट कर देगा। उसके बाद इस तरह का कुछ पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो टू रजिस्टर जो ऑप्शन है इस पर आप क्लिक करेंगे। अगर आपने पहले से रजिस्टर कर रखा है तो आप इसमें ऑलरेडी रजिस्टर टू लॉगिन इस पर क्लिक कर देंगे। हम पहली बार आ रहे हैं तो फर्स्ट टाइम में टू रजिस्टर और क्लिक here पे क्लिक कर देंगे। टू रजिस्टर दिख रहा है आपको यहाँ पे और क्लिक here पे हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा आपका। अपलोड होने के बाद ये बता रहा है कि आपका सुटेबल ब्राउज़र होना चाहिए इस फॉर्म को भरने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं आपके सामने डिटेल्स, पर्सनल डिटेल्स लेगा। सबसे पहले आपसे ले रहा है पोस्ट अप्लाइड, कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए ए एस आई स्टेनो के लिए। सेम फॉर्म भरा जाएगा हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के लिए। अगर फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपकी सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन करूँगा। नेक्स्ट, अब मैंने देखा ए एस आई स्टेनो पर क्लिक कर दिया।
उसके बाद कैंडिडेट नेम मैं अपना नाम डाल दूंगा, अमन सिंह। आप अपना नाम डालें जो आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट में है। नाम को गलत ना करें, क्योंकि नाम अगर आपका गलत हो जाता है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। फिर आप अपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालें, जैसे मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपका सही होना चाहिए, क्योंकि इन पर आपका रजिस्टर्ड यूज़र ने आईडी और पासवर्ड आएगा, जिससे आप लॉगिन कर सकेंगे फर्दर जब आप डिटेल भरेंगे अपने फॉर्म की। तो कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी आपका सही होना चाहिए जो आप यूज़ कर रहे हैं। अदरवाइज़ या तो आप बना लीजिए ईमेल आईडी या फिर आप जो आपकी बनी हुई है वो डालिए, नहीं तो आपको आगे जाके दिक्कत हो सकती है। ठीक है, मैंने अपनी पर्सनल ईमेल आईडी इसमें डाल दी है। उसके बाद बढ़ते हैं आगे, ईमेल आईडी मैंने डॉट जी मेल डॉट कॉम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। नीचे स्लाइड स्क्रॉल करके जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आएगा I agree का, इस पर I agree का चेक बॉक्स है, इस पर आप टिक कर देंगे। और उसके बाद आपको एक कैप्चा फिल करना होगा जो आपको कलर्ड में दिख रहा है, eight V Z E two V Z. ये कह रहा है केस सेंसिटिव है, अगर आपका अपर केस है तो अपर केस में लेना है, लोअर केस है तो लोअर में। उसके बाद आप रीवेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। इन सभी चेक बॉक्स पर आप टिक कर देंगे, देख कर कि आपकी जो नाम है, ईमेल आईडी है, किस पोस्ट के लिए अप्लाई करा सही है। उसके बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। Then ये कह रहा है कि जो भी डिटेल आपने भरी है ये मॉडिफाई नहीं हो पाएगी आगे, अगर आप ओके करते हैं तो। ठीक है, ओके करके आगे बढ़ जाते हैं। फिर आपका रजिस्ट्रेशन आईडी, रजिस्ट्रेशन नंबर आपके पास आ जाएगा, इसको आप कहीं नोट कर लीजिए। और रिगार्डिंग आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको मेल पे भी और कॉन्टैक्ट नंबर पे भी पहुंच जाएगा, जिससे आप आगे लॉगिन कर सकेंगे। तो बढ़ते हैं हम आगे ओपन टू एप्लीकेशन पे जाकर। ये आपका इस तरह कुछ लोड होगा। उसके बाद आपके एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो लोड होने देते हैं। जब तक लोड हो रहा है तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने शेयर फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। अब आपका ओपन हुआ है, जिसमें जेंडर भरना आपका, फीमेल है तो फीमेल, मेल है तो मेल। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ भरें जो आपकी टेंथ की मार्कशीट में है। मैं अपनी डेट ऑफ बर्थ भर देता हूँ। ध्यान रहे कोई भी डिटेल आप अपनी गलत ना भर दें गलती से भी, अदरवाइज़ आपका फॉर्म बहुत कैंसिल होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे। तो जैसे ही आप डेट ऑफ बर्थ भरेंगे आपके रिगार्डिंग एज आ जाएगी पूरी। उसके बाद आपकी कैटेगरी सेलेक्ट कर लें, कौन सी कैटेगरी है, जनरल है, ई डब्ल्यू एस में आते हैं, S C, O B C, S T जो भी है। मैं जनरल कैटेगरी से भरता हूँ। उसके बाद आपका ये आएगा ए सिटीज़न ऑफ इंडियन, ये जो पहले टिक कर देना है। फिर आप अपनी पर्सनल डिटेल भरें, जैसे फादर्स नेम, अपने फादर का नाम डाल देंगे यहाँ पर। फिर आप अपनी मदर का नाम डाल देंगे।
देन आते हैं आपका मैरिटल स्टेटस। मैरिटल स्टेटस, आप मैरिड हैं, अनमेरिड हैं या विडोअर हैं, जो भी है आपका मैरिटल स्टेटस वो डाल देंगे। तो मैं अनमेरिड डालता हूँ, आप अपना स्टेटस डाल दीजिएगा, ठीक है। अनमेरिड पर टिक कर देता हूँ, आगे बढ़ते हैं। फिर अपना मोबाइल नंबर आ गया, ईमेल आईडी दिखाता है। नेक्स्ट आपसे पूछ रहा है कि आप टेस्ट सिटी कहाँ पर लेना चाहते हैं। मैं पहला दिल्ली सेलेक्ट करता हूँ, आप ऑल इंडिया में जहाँ भी लेना चाहते हैं वो सभी स्टेट्स आ जाएंगी। जैसे ही आप स्टेट पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट बॉक्स में आपकी रिगार्डिंग डिस्ट्रिक्ट्स आ जाएंगे। तो मैंने दिल्ली सेलेक्ट किया तो उसमें दिल्ली ही डिस्ट्रिक्ट है। फिर मैं दूसरा सेलेक्ट करता हूँ यूपी को, उत्तर प्रदेश। उसके बाद जैसे उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करा तो देखिए इसकी सारी डिस्ट्रिक्ट आ गई। इसके बाद मैं आगरा डिस्ट्रिक्ट में लेना चाहता हूँ तो आगरा में मैं सेलेक्ट कर दिया। फिर दोबारा मैं उत्तर प्रदेश ही डिस्ट्रिक्ट स्टेट सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद उत्तर प्रदेश की डिस्ट्रिक्ट में नोएडा को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। जो भी आप देना चाहें सेंटर वो उसमें दे सकते हैं, इन्हीं में से आपका कहीं एग्ज़ाम पड़ेगा। उसके बाद आता है आप एक्स सर्विसमैन हैं तो मैं नहीं हूँ तो नो कर देंगे, या फिर अगर आप नेक्स्ट आता है आपका सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेंट है जिसका तीन साल हो चाहे कंटिन्यू इक्कीस एक दो हज़ार तेईस तक, तो नहीं, मैं सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी नहीं हूँ। देन आपका आता है कि आपका डिपार्टमेंटल पे आप चिल्ड्रन हैं जो दंगे में हुए थे उनमें दो हज़ार दो में, नेक्स्ट नो करके सेव एज नेक्स्ट पर कर क्लिक कर देंगे। फिर आपकी प्रेफरेंस देखिए इसमें रह गया था न्यू दिल्ली डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना, नेक्स्ट आ जाएगा सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे हम। फिर आपका डेटा सक्सेसफुल दिखा दिया। अब नेक्स्ट पेज आपका वो यहाँ पे आपका एड्रेस फिल करवा रहा है। सबसे पहले आप अपना एड्रेस डाल देंगे, जैसे आपका घर का पता क्या है, फिर आपकी जो भी डिस्ट्रिक्ट है या फिर नियरेस्ट आपका एरिया है वो डाल देंगे। कंट्री सेलेक्ट कर लेंगे इंडिया, देन आपका स्टेट कौन सा है, यूपी या फिर इंडिया पे जो भी है। फिर आप उसकी स्टेट की कोई डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। देन उसके बाद पिन कोड डाल देंगे अपने डिस्ट्रिक्ट का। मैंने पिन कोड डाल दिया आगरा का बाईस तीन हज़ार सात। उसके बाद आपका जो परमानेंट एड्रेस सेम है करस्पॉन्डेंट एड्रेस का, अगर है तो यस कर देंगे, अगर नहीं है तो नो। मेरा सेम है तो मैं यस कर दूंगा। देखिए दोनों ही डेट एड्रेस सेम हो जाएंगे। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करके आपका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की डिटेल्स फिल करनी है। सबसे पहले आपको टेंथ कहाँ से किया है, कौन सा बोर्ड है, सीबीएसई है मेरा, कौन सी ईयर में पास किया है वो फिल कर देंगे। तो मैं अपनी year of passing tenth fill कर देता हूँ, आप अपनी मार्कशीट में देख के फिल कर दीजिए। फिर आपका कौन सा स्कूल था या कौन सा इंस्टीट्यूट था, मैंने अपना डाल दिया है। नेक्स्ट आपके ट्वेल्थ की पूछ रहा है, सॉरी यहाँ पर परसेंटेज है, ग्रेड था, क्या था, उससे कर देना। आपने टोटल कितने मार्क्स आए थे, कितने में से आए थे, ये भर देना है। तो ये अपने आप ही आपका परसेंटेज कैलकुलेट कर लेगा, है ना। नेक्स्ट आपसे इंटरमीडिएट मतलब ट्वेल्थ की पूछ रहा है। सबसे पहले आप बोर्ड सेलेक्ट करेंगे, फिर आपका ईयर ऑफ पासिंग कौन सा है वो डाल देंगे। फिर आपसे पूछ रहा है आपका स्कूल कौन सा है, तो आप अपने स्कूल का नाम डाल देंगे।
उसके बाद आपसे पूछ रहा है कि please select any of the following. तो इसमें तो पूछ रहा है कि परसेंटेज है आपका, सी जी पी ए है या फिर ग्रेड ग्रेड है। तो मेरा परसेंटेज था, मार्क्स ऑब्टेंड लिख देंगे कितने आए थे और कितने में से आए थे। ऑटोमेटिकली आपकी परसेंटेज कैलकुलेट कर लेगा। फिर आपका सेव एंड नेक्स्ट पर करके आगे बढ़ जाएंगे। फिर यहाँ पे आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने, जैसे फ़ोटोज़, साइन, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट। फ़ोटो आपका साइज़ होना चाहिए पचास के बी से अस्सी के बी के बीच में, तो इसमें आपको रिसाइज़ होना चाहिए। रिसाइज़ कैसे करना है इसकी एक सेपरेट वीडियो मैंने पहले बनाई हुई है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाके भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे अपने अपने डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करके डाल देंगे, फ़ोटो, साइन, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट। ठीक है, ये सेलेक्ट कर लिया है और आगे बढ़ जाएंगे। सारे रिसाइज होने चाहिए आपके डॉक्यूमेंट्स जो है, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट आपकी होनी चाहिए सौ से एक सौ इक्कीस के बी के बीच में। तो अब यहाँ पे नीचे ये सब टिक, इन पे सब ओके कर देंगे, जिसमें लिखा है कि मैं सब अच्छे से पढ़ लिया है और सब कुछ सही है। उसके बाद अपना कैप्चा फिल कर देंगे और सबमिट पे क्लिक कर देंगे। सबमिट पे क्लिक करने से पहले ये बोलेगा व्यू करना है सभी आपके डॉक्यूमेंट्स है, इनको पहले व्यू कर लीजिए एक बार, फिर आप सबमिट कर दीजिए। उसके बाद आपका पेमेंट गेटवे ओपन हो जाएगा कि आप पेमेंट कैसे करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग से, यूपीआई से। तो मैं यूपीआई से करना चाहता हूँ, मैं अपना पेमेंट क्यूआर कोड से करूँगा। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं तक है। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू.